लोकसभा चुनाव करीब है और सियासी दलों में दल बदल, गठबंधन और सीट बंटवारे का दौर चल रहा है। विपक्षी गठबंधन इंडिया ने तो कई राज्यों में सीटों का बंटवारा भी कर दिया है, लेकिन NDA की तरफ से अभी तक सीट बंटवारे की कोई खबर नहीं आई है। कई राज्यों के क्षेत्रीय दलों से बीजेपी ने अलायंस तो कर लिया है, लेकिन सीटों के बंटवारे का ऐलान अभी तक नहीं हो पाया है। क्या है पूरा मामला, बताएंगे इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. मैप के जरिए हम आपको दिखाते हैं कि NDA में क्या चल रहा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं राजनीति के लिहाज से देश के सबसे बड़े राज्य यूपी की। यूपी में बीजेपी और आरएलडी के बीच अलायंस की खबरें जोर शोर से चल रही हैं। सीट बंटवारे का अभी तक कुछ भी फाइनल नहीं हुआ है। यूपी में लोकसभा की सबसे ज्यादा 80 सीटें हैं। कितनी सीट आरएलडी को मिलेगी और कितनी सीट बीजेपी अपने पास रखेगी, ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। 2019 की अगर हम बात कर लें तो 2019 में बीजेपी ने यहां 78 सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिसमें से बासठ सीटें पार्टी ने जीती थी। पश्चिमी यूपी को जाट और मुस्लिम बाहुल्य इलाका माना जाता है। यहाँ लोकसभा की कुल 27 सीटें हैं। 2019 के चुनाव में बीजेपी ने 19 सीटों पर जीत हासिल की थी। वहीं 2019 में जयंत चौधरी की पार्टी आरएलडी ने सपा बसपा के साथ गठबंधन में तीन सीटों पर चुनाव लड़ा था और तीनों सीटों पर दूसरे नंबर पर आई थी। जयंत चौधरी अपने पुश्तैनी क्षेत्र बागपत से चुनाव लड़े और बीजेपी के सत्यपाल मलिक से तेईस हजार वोटों से हार गए थे। मथुरा से आरएलडी के कुंवर नरेंद्र सिंह को हेमा मालिनी के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। इसी तरह जाटों के लिए बेहद सुरक्षित माने जाने वाली मुजफ्फरपुर नगर सीट से अजीत सिंह पहली बार चुनाव लड़े थे और बीजेपी के संजीव बालियान से पैंसठ सौ से ज्यादा वोटों से हार गए थे। अब बात कर लेते हैं बिहार की। बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं। यहां अब की बार नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। यहां भी अभी तक दोनों के बीच ये साफ नहीं हो पाया है कि कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। 2019 के लोकसभा चुनावों की अगर हम बात करें तो बीजेपी ने बिहार में 40 में से 17 सीटें जीती थी। वोट शेयर तेईस दशमलव पांच आठ फीसदी रहा था। वहीं जेडीयू के खाते में 16 सीटें आई थी और वोट शेयर इक्कीस दशमलव आठ एक फीसदी रहा था। पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी ने छह सीटें जीती थी, इनका वोट शेयर सात दशमलव आठ छह फीसदी रहा, जबकि कांग्रेस के खाते में सिर्फ एक सीट ही जा पाई थी और वोट प्रतिशत जो रहा था वो करीबन सात दशमलव सात शून्य फीसदी था। इस चुनाव में आरजेडी का वोट प्रतिशत जो था वो पंद्रह दशमलव तीन छह फीसदी रहा, लेकिन वो भी एक सीट नहीं जीत पाई थी।
महाराष्ट्र की बात करें तो लोकसभा चुनाव के लिहाज से ये राज्य देश का सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ अब की बार बीजेपी, शिंदे वाली शिवसेना और अजीत पवार की एनसीपी, तीन पार्टियां एक साथ हैं। अभी तक यहाँ भी साफ नहीं हो पाया है कि कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो लोकसभा की कुल 48 सीटें हैं, जहां पर अभी भी इन तीनों ही पार्टियों को लेकर Seat sharing को लेकर बंटवारा नहीं हो पाया है NDA के अंदर। आंध्र प्रदेश भी लोकसभा के लिहाज से बड़ा राज्य है। यहाँ लोकसभा की अगर हम बात करें तो कुल 25 सीटें हैं। यहाँ भी अभी तक साफ नहीं हो पाया है कि कितनी सीटों पर बीजेपी चुनाव लड़ेगी। हालांकि खबर चल रही है कि बीजेपी और टीडीपी यानी कि चंद्रबाबू नायडू की तेलुगु देशम पार्टी गठबंधन करेगी, लेकिन ये भी अभी क्लियर नहीं हो पाया है कि ऐसा होगा भी या नहीं। यहाँ साउथ के एक्टर पवन कल्याण की जनसेना पार्टी ने बीजेपी के साथ गठबंधन किया, उसे कितनी सीट मिलेगी अभी ये तय होना बाकी है। कर्नाटक की बात करें तो यहाँ भी बीजेपी और जेडीएस के बीच अलायंस की बात चल रही है। सीटों का बंटवारा कैसे होगा, क्या होगा, अभी तक कुछ भी साफ नहीं हो पाया है, ना ही कुछ बात सामने आई है। कर्नाटक में आपको बता दें लोकसभा की कुल 28 सीटें हैं। साउथ के एक और बड़े राज्य तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो यहाँ बीजेपी ने तमिल मानिला कांग्रेस यानी टीएमसी के साथ गठबंधन किया है। देखना होगा यहाँ सीटों का बंटवारा किस तरह से होता है। तमिलनाडु में लोकसभा की कुल उनचालीस सीटें हैं जिन पर अभी तक तय नहीं हो पाया है Seat sharing का फॉर्मूला। ऐसे में सभी को इंतजार है कि NDA में सीटों का बंटवारा कैसे होता है। कहा जा रहा है कि जल्द ही बीजेपी अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने वाली है। उससे भी कुछ निकलकर सामने आएगा कि कहां कितनी सीटों पर कौन चुनाव लड़ने वाला है। आपके हिसाब से इस बार बीजेपी लोकसभा चुनावों में कितनी सीटें हासिल कर सकती है, कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी आप हमें ये बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी। साथ ही वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।